हेलो एवरीवन, दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग PAPER-6 Time Management के ऊपर बात करेंगे। दोस्तों PAPER-6 टोटल 100 मार्क्स का होता है और पेपर को सॉल्व करने के लिए 3 घंटे का समय दिया जाता है। 3 घंटा यानी 180 मिनट। इन्हीं 180 मिनट के अंदर PAPER-6 के हर एक क्वेश्चन का आंसर लिखना होता है। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको Time Management का रूल रेगुलेशन भी बतलाऊंगा, साथ ही साथ बतलाऊंगा कि किन क्वेश्चन का आंसर कितने पेज में लिखना है। तो सबसे पहले आप आ जाइए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की ओर। दोस्तों PAPER-6 के अंदर पहला जो सवाल आता है ये आता है एक्सप्लेनेशन से संबंधित, और यहाँ पे जो एक्सप्लेनेशन का क्वेश्चन होगा वो रहेगा पोएम सेक्शन से। टोटल 4 सवाल आएंगे, आपको 2 का जवाब देना होगा और दोनों 8-8 मार्क्स करके रहेंगे। तो सवाल रहेगा 8 मार्क्स का, तो कोशिश कीजिएगा आप लोग एक क्वेश्चन का आंसर एटलीस्ट 2.5 पेज के अंदर जरूर लिखे और 15 मिनट का समय लीजिएगा। यानी कि एक क्वेश्चन का आंसर आप 15 मिनट के अंदर लिख दोगे और 2.5 से 3 पेज के अंदर आप आंसर लिखोगे। तो इस प्रकार से टोटल 2 सवाल के लिए आपको 30 मिनट का समय लेना होगा। 30 मिनट के अंदर आपका पहला नंबर क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब आ जाइए दूसरे नंबर क्वेश्चन की ओर। दूसरा नंबर क्वेश्चन भी दोस्तों PAPER-6 के अंदर एक्सप्लेनेशन से ही पूछा जाएगा, लेकिन यहाँ पे जो एक्सप्लेनेशन का सवाल रहेगा ये रहेगा, अ, Pygmalion से और Where Angels Fear to Tread से। यहाँ पे भी टोटल 4 सवाल पूछे जाएंगे, आपको 2 का ही आंसर लिखना होगा और दोनों 8-8 मार्क्स करके रहेंगे। सवाल 8 मार्क्स का रहेगा तो समय आप लोग 15 मिनट का लीजिएगा और 2.5 से 3 पेज के अंदर आंसर लिखोगे। यहाँ पे भी 30 मिनट के अंदर आप 2 क्वेश्चन का आंसर आसानी से लिख दोगे। तो ये आपका पहला नंबर और दूसरा नंबर क्वेश्चन के लिए स्ट्रेटजी था। अब आप लोग आइए तीसरा नंबर क्वेश्चन की ओर। दोस्तों तीसरा नंबर क्वेश्चन से लेकर के लास्ट नंबर क्वेश्चन तक के लिए आप लोग एक ही स्ट्रेटजी को फॉलो करना, क्योंकि हर जगह 17 मार्क्स का ही सवाल आएगा और हर जगह जनरली अल्टरनेटिव ऑप्शन देखने को मिलेगा और आपको एक का ही आंसर लिखना होगा। तीसरे नंबर जो सवाल रहेंगे दोस्तों ये पोएम सेक्शन से रहेंगे। यहाँ पे 4 से 5 पोएम का नाम दिया रहेगा, एक का आंसर लिखना होगा और वो रहेगा 17 मार्क्स का। तो सवाल 17 मार्क्स का रहेगा, तो आप लोग आंसर कम से कम 5 पेज के अंदर लिखोगे। मैक्सिमम आपके ऊपर जाता है कि आप कितना लिख पाते हो इस समय के अकॉर्डिंग, और समय आप लोग 30 मिनट का लीजिएगा। 30 मिनट के अंदर आपको 5 पेज के आसपास आंसर लिखना होगा। तो ये स्ट्रेटजी क्वेश्चन नंबर थर्ड के लिए था। क्वेश्चन नंबर 4 के ऊपर आप लोग आइए।
यहाँ पे पोएट से संबंधित सवाल आएगा। टोटल एग्जाम में चार से पाँच पोएट दिए हुए होंगे, आपको एक का आंसर लिखना होगा और वो सत्रह मार्क्स का रहेगा। सवाल सत्रह मार्क्स का रहेगा तो पाँच पेज के आसपास आंसर लिखिएगा और समय आधे घंटे का लीजिएगा। अब आइए पाँचवें नंबर क्वेश्चन की ओर। पांचवा नंबर सवाल दोस्तों पिग्मेलियन से आएगा। यहाँ पे भी दो सवाल पूछे जाएंगे, आपको एक का आंसर देना होगा और वो सवाल रहेगा सत्रह मार्क्स का। सवाल रहेगा सत्रह मार्क्स का, तो पाँच पेज के आसपास आंसर लिखिएगा और तीस मिनट के अंदर आप लोग कोशिश कीजिएगा कि इन क्वेश्चन का आंसर जरूर दे दे। अब आ जाइए लास्ट क्वेश्चन की ओर। लास्ट क्वेश्चन आएगा Where Angels Fear to Tread से, और यहाँ पे भी दो सवाल आएंगे, आपको एक का जवाब देना होगा और वो एक रहेगा सत्रह मार्क्स का। यहाँ पे भी कोशिश कीजिएगा तीस मिनट के अंदर इस सवाल को सॉल्व कर दे, पाँच पेज के आसपास आप लोग आंसर जरूर लिखिएगा। तो यही स्ट्रेटजी फॉलो करना है, ज़्यादा कुछ यहाँ पे है नहीं। पहला नंबर सवाल और दूसरा नंबर सवाल, इन दोनों के लिए सेम स्ट्रेटजी अपनाना है, क्योंकि यहाँ पे सेम प्रकार का क्वेश्चन आएगा, एक्सप्लेनेशन का सवाल रहेगा और इन दोनों जगह दो दो करके क्वेश्चन का ही आंसर देना होगा और सवाल आठ आठ मार्क्स करके रहेंगे। तो एक सवाल आठ मार्क्स का रहेगा तो उसके लिए पंद्रह मिनट का समय लीजिएगा और ढाई पेज के आसपास आप लोग आंसर लिख लीजिएगा। अगर आपके पास समय बच जाए तो कोशिश कीजिएगा उसमें थोड़ा और लिख ले। अगर आपसे ढाई पेज, अ, अगर आप ढाई पेज लिख पाते हो पंद्रह मिनट के अंदर, अच्छी बात है। अगर इससे ज़्यादा लिखने की भी कैपेसिटी है तो तीन पेज तक आप लोग जरूर जाइएगा, इससे ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है। अब आ जाइए तीसरा नंबर क्वेश्चन की ओर। तीसरा नंबर क्वेश्चन से लेकर के और लास्ट नंबर जो क्वेश्चन है वहाँ तक सेम पैटर्न रहेगा, क्योंकि सवाल रहेगा सत्रह मार्क्स का। तो इन हर जगह आप लोग कोशिश कीजिएगा, अ, तीस मिनट के अंदर हर एक सेपरेट क्वेश्चन का आंसर दे दे और पाँच पेज करके आंसर लिखे। अगर आप पाँच पेज लिख पाते हो बहुत अच्छा बात, अगर समय बच जाता है तो कोशिश कीजिएगा इसमें थोड़ा और इजाफा कर दे, मैक्सिमम छः पेज तक जा सकते हो, इससे ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों यही टाइम मैनेजमेंट मैं आपको शेयर किया, आप इसी के अकॉर्डिंग पेपर में बैठिएगा, डेफिनेटली आप काफ़ी अच्छा करोगे। और एक चीज़ और बता दूं, टोटल छः सवाल आएंगे, आप लोग कोशिश कीजिएगा हर सवाल से कम से कम दो मिनट का समय हम लोग जरूर बचाए। दो दो मिनट करके बचा लोगे तो लास्ट में आपके पास बारह मिनट का समय बच जाएगा। और फिर क्या करना, आप इस बारह मिनट का यूटिलाइज करना लास्ट में, एक बार शुरू से लेकर के अंत तक हर एक क्वेश्चन का आंसर चेक कर लेना। अगर आपको लगे कि यहाँ पे कुछ ऐड हो सकता है, यहाँ पे मैंने मिस्टेक किया है, तो फिर आप उसको फुलफिल कर दो, आसानी से वो चीज़ें कवर हो जाएगी और आपको अच्छा खासा मार्क्स भी आ जाएगा। दोस्तों अगर आपके पास PAPER-6 का कंटेंट है तो बढ़िया से तैयारी करते रहिए, अगर नहीं है तो आप हमारा कंटेंट ले सकते हैं।
ये PAPER-6 का सिलेबस का कंटेंट हो गया, ये PAPER-6 का क्वेश्चन बैंक हो गया। 2017 से लेकर के 23 तक क्वेश्चन पेपर जो पूछे गए हैं इन सभी को मैंने यहाँ पे, अ, मेंशन किया है। ये आपका हो गया पोएम टेक्स्ट का पीडीएफ। PAPER-6 के अंदर ढेरों पोएम पढ़ना होता है और उन सभी पोएम का जो ओरिजिनल लाइन है उसका हम लोग पीडीएफ बनाए हैं। इसका ये पीडीएफ हो गया, 28 पेज इसके अंदर है। इसी प्रकार से ये देख लीजिए, ये मेरा क्लास नोट्स है। PAPER-6 के लिए हम दो क्लास नोट्स बनाए हैं। एक क्लास नोट्स के अंदर हम लोग पिग्मेलियन और Where Angels Fear to Tread को कवर किए हैं और दूसरा जो क्लास नोट्स है उसमें हम लोग सारे पोएम और हर एक पोएट को कवर किए हुए हैं। तो ये मेरा PAPER-6 का कंटेंट है, अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हो। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है 7048928746। इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा, अपना सेशन और यूनिवर्सिटी का नाम मेंशन कर दीजिएगा, मैं आपको ये अवेलेबल करा दूंगा। एक छोटा सा अमाउंट आपको देना होगा। साथ ही साथ दोस्तों आप सभी, अ, हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। रिसेंटली हम आईडी बनाए हैं, तो आप सभी स्टूडेंट जा कर के इस, अ, पेज को जरूर फॉलो कर लीजिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। तो दोस्तों जो टाइम मैनेजमेंट मैं आपके बीच डिस्कस किया हूं, आप इसी के अकॉर्डिंग एग्जाम में बैठिएगा। डेफिनेटली आप हर एक सवाल का आंसर लिख लोगे और आपके पास समय भी बच जाएगा। Thank you so much everyone.